Hello दोस्तों, एक नया वीडियो में फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, आप अगर वेबसाइट या ब्लॉग बनाना चाहते हैं तो आपको domain name रहना बहुत जरूरी है। domain name वो नाम होता है जिस नाम से आपका वेबसाइट को जाना जाएगा या आपका ब्लॉग को जाना जाएगा। डोमेन कितने तरीके की होता है? डोमेन चार तरीके के होता है। एक प्रीमियम डोमेन, दूसरा स्टैंडर्ड डोमेन, तीसरा इकोनॉमिकल डोमेन, चार फ्री डोमेन। कौन सा डोमेन ले? नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Technical Extension, मैं हूं आपका दोस्त Subrata. तो दोस्तों, डोमेन क्या होता है इसके ऊपर ये वीडियो है और डोमेन हम दिखाएंगे कौन सा डोमेन आपको खरीदना सही होगा, पर्पस क्या है आपका वेबसाइट या ब्लॉग। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो लोग रिसेंट शुरू करना चाहते हैं खुद का वेबसाइट, खुद का ब्लॉग, लेकिन उनको कोई भी चीज़ पता नहीं है कि डोमेन क्या होता है, होस्टिंग क्या होता है। इसके लिए ये वीडियो है। अगर आप डोमेन के बारे में जानते हैं तो ये वीडियो को आप स्किप कर सकते हैं, नहीं तो वीडियो में बने रहिए। तो दोस्तों, आपके सामने मैं ये सब पॉइंट हम डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें नंबर वन में है how to choose domain name, यानी डोमेन आप कैसे चूज करोगे। दूसरा, domain Suffix क्या होता है, what is domain suffix, domain suffix मतलब क्या होता है। तीसरा, domain Suffix क्या आप खुद के लिए खुद का नाम से बना सकते हैं, इसके ऊपर भी इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। Number four, what are the free domain. दोस्तों, free domain name क्या होता है और free domain name आप कहां से बुकिंग करोगे, पूरा इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलेगी। Number five, how to book a domain from Godaddy, HostGator और Namecheap. दोस्तों, ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, तो हम आपको Godaddy, HostGator और Namecheap ये तीनों में मेरा अकाउंट है और इस पे हम एक्सपीरियंस्ड हैं। यहाँ पे मैं सात साल से काम कर रहा हूँ इस तीन पैनल में। यहाँ पे ले जाके आपको दिखाऊंगा कि आप डोमेन कैसे बुक कर सकते हैं और उसका सही तरीका क्या होता है। Number six, what is domain forwarding. दोस्तों, अगर आपको डोमेन फॉरवर्ड करना है तो वो किस तरीके से आप फॉरवर्ड कर सकते हो, वो भी हम आपको इस वीडियो में आपको दिखाएंगे। Number seven, what is domain transfer. दोस्तों, आपको अगर डोमेन ट्रांसफर करना है उसके लिए क्या-क्या जरूरत होता है, क्या-क्या इंफॉर्मेशन आपको देना पड़ता है, उसके ऊपर भी इस वीडियो में आपको जानकारी मिलेगी। Number eight, how to create Sub-Domain. दोस्तों, आपका अगर कोई डोमेन है, वहां से अगर आप सब डोमेन क्रिएट करके और एक वेबसाइट बनाना चाहते हैं तो सब डोमेन कैसे आप बनाओगे उसके बारे में भी आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिलेगी। Number nine, how to connect domain with any hosting service provider. यानी दोस्तों, आपका अगर सर्विस प्रोवाइडर से होस्टिंग लिया हुआ है और आपका डोमेन भी लिया हुआ है तो दोनों को कनेक्ट करने का तरीका भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। Number ten, how to check any domain information. यानी कोई भी डोमेन का इंफॉर्मेशन आप चेक कर सकते हो ऑनलाइन घर पे बैठ के, आपको उसके साथ कोई कांटेक्ट करने का दरकार नहीं है। आप आपका पीसी से ब्राउजर के थ्रू आप कोई भी डोमेन का इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं, वो भी कैसे, वो भी हम आपको दिखाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं नंबर वन पॉइंट से, how to choose domain name. दोस्तों, अगर आपको domain name चूज करना है तो domain name चूज कहां से करोगे? मान लीजिए आपका कोई भी वेबसाइट आप बनाने जा रहे हैं, तो आपका जो वेबसाइट आप बनाने जा रहे हैं, मान लीजिए आपका नाम से ही बनाने जा रहे हैं A B C D dot com, okay. तो A B C D dot com आपको प्रेजेंट रहना चाहिए ओपन, ओके। इसका मतलब क्या होता है कि A B C D dot com जो आप डोमेन ढूंढ रहे हैं वो दूसरा किसी से बुक नहीं किया हुआ है तो ही आपको मिलेगी। इसका मतलब होता है कि यहाँ पे देखिए हम ये Godaddy का पैनल दिखा रहा है, हम ये Godaddy दिखा रहा है, इसके बगल में खुला हुआ है Hostgator और इसके बगल में खुला हुआ है Namecheap। हम ये तीनों का कंपैरिजन क्या होगा क्या नहीं होगा हम डिटेल में हम आपको बताएंगे, जैसे ही वीडियो आगे बढ़ता जाएगा आपको जानकारी मिलते रहेगी। तो दोस्तों सबसे पहले डोमेन के बारे में जान लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर हम यहाँ पे मेरा चैनल नेम टाइप करते हैं Technical Extension, okay, Technical Extension बोल के अगर हम यहाँ पे सर्च करते हैं Technical Extension डॉट कॉम डाल दिए, ठीक है, तो हम लोग एंटर करते हैं। तो देखिए ये Technical Extension dot com is taken. जी हाँ दोस्तों, ये Technical Extension डॉट कॉम का ओनर मैं ही हूं, मैं इसको खरीद के रखा हूं, ओके। राइट हैंड साइड में आपको जो दिख रहा है ब्रोकर सर्विस फी, इसके बारे में भी आपको जानकारी मिलेगी इस वीडियो में, तो उस चीज को अभी के लिए छोड़ दीजिए, अभी domain name के ऊपर फोकस कीजिए। तो देखिए Technical Extension डॉट कॉम जैसे लिया हुआ है मेरा, उसके हिसाब से यहाँ पे नीचे में दिखा रहा है कि अवेलेबल क्या-क्या है। तो डॉट इन अवेलेबल है, ये देख पा रहे हैं, डॉट कॉम यहाँ पे है, लेकिन इसके साथ थोड़ा एक लेटर ऐड किया हुआ है। देखिए Technical Extension, उसके बाद एस ऐड किया हुआ है, तो Technical Extension dot com, okay. इसके बाद यहाँ पे देखिए ए डी मतलब ऐड आ रहा है, Technical Extension डॉट को लेने के लिए आपके पास ऐड आ रहा है। Technical Extension dot co dot in के बारे में भी यहाँ पे दे रहे हैं ऑप्शन कि ये आप बुक कर सकते हो। इसको छोड़ के भी dot live, dot in, dot tech बहुत सारा चीज है। अगर हम Hostgator में चलते हैं और Hostgator में जाके यहाँ पे अगर हम डोमेन सर्च करते हैं, सेम डोमेन ही हम लोग सर्च करेंगे, तो यहाँ से हम लोग इसको कॉपी कर लेते हैं दोस्तों Technical Extension डॉट कॉम को, और यहाँ पे पेस्ट करते हैं और यहाँ पे सर्च करते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो आपका सर्च रिजल्ट यहाँ पे आएगा, यहाँ पे भी आपको डॉट कॉम दिखाएगा कि बुक किया हुआ है, ओके, इज अनअवेलेबल, ओके। उसके साथ यहाँ पे हाईलाइट करके आ रहा है डॉट नेट, और यहाँ पे देखिए डॉट नेट जो है वो आपका बहुत नीचे आ रहा है, ओके। इसका मतलब भी क्या होता है ये जान लीजिए। इसका मतलब ये होता है कि ये Hostgator का जो पैनल है ये आपको प्रेफरेंस दे रहा है डॉट नेट बुक करने के लिए। अब डॉट नेट क्यों, डॉट नेट का मतलब क्या होता है उसके बारे में हम आपको बाद में बताते हैं, वीडियो जैसे बढ़ता जाएगा आपको पता चलेगा। हम दावे के साथ कह रहे हैं आपको पूरा इंफॉर्मेशन मिलेगी, सिर्फ वीडियो को देखते रहिए और फॉलो करते रहिए। Technical Extension दोस्तों नाम सुनते ही आपको क्या समझ में आ रहा है कि ये टेक्निकल एक चैनल है या टेक्निकल एक साइट है, तो इसके साथ नेट जा सकता है। अगर डॉट कॉम नहीं जा रहा है तो नेट जा सकता है, क्योंकि नेट मतलब हो गया इंटरनेट, ओके, नेट मतलब हो गया इंटरनेट रिलेटेड सब कुछ। तो इंटरनेट के साथ टेक आता है, इसीलिए Technical Extension डॉट नेट को ये प्रेफरेंस दे रहे हैं, ओके।
Namecheap में अगर आप वही चीज सर्च करेंगे Technical Extension डॉट कॉम, तो भी आपको यहाँ पे ऑप्शन जो दिखेगी वहां पे आप देख पाओगे Technical Extension dot com book ही रह गया जो बुक किया हुआ है मेरा। उसके साथ यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे भी आ रहा है Technical Extension dot net, Technical Extension dot O R G, Technical Extension dot T V, Technical Extension dot A I. Okay, तो यहाँ पे भी देखिए नेट को ही ये हाईलाइट करके रखे। अब दोस्तों ये तीनों पैनल में क्या डिफरेंस नजर आ रहा है? ये तीनों पैनल में जो डिफरेंस नजर आ रहा है, एक तो हो गया इन लोगों का मार्केटिंग और प्रमोशन का चीज, जैसे कि यहाँ पे बगल में लिखा हुआ है Technical Extension dot com is taken और उसके साथ लिखा हुआ है ब्रोकर सर्विस फी, यानी अगर आप ब्रोकर के साथ कांटेक्ट करोगे तो वो मेरे साथ कांटेक्ट करके ये पूछेगा कि आप अगर डोमेन बेचना चाहते हैं तो आप इतना रुपया लेके आप डोमेन बेच सकते हैं, यहां से उसका कमीशन फी ब्रोकर को मिल जाएगा। और यहाँ पे Technical Extension dot in dot com के साथ यहाँ पे जो एस लगा हुआ है इसके साथ आपका यहाँ पे एड भी आ रहा है। ओके, ये देखिए एक एड, दो एड, तीन एड, Godaddy में एड सबसे ज्यादा आ रहा है। अगर हम एड की बात करें तो यहाँ पे देखिए Hostgator पे कोई एड नहीं है दोस्तों, देखिए आप कोई भी एड यहाँ पे नहीं दिख रहा है आपको। ओके, Namecheap पे भी देखिए यहाँ पे अगर ऊपर में देखें सजेस्टेड रिजल्ट, इसको छोड़ के दूसरा ऑप्शन आ रहा है रिजल्ट बोल के, वहां पे भी देखिए जितना भी आ रहा है यहाँ पे कोई भी चीज ऐड नहीं है। ओके, यानी Godaddy में अगर आप जाओगे तो यहाँ पे ऐड सबसे ज्यादा आता है, क्योंकि Godaddy ग्लोबल बिजनेस करता है, ऑब्वियसली Namecheap और Hostgator बिजनेस करता है, लेकिन डोमेन के मामले में Godaddy सबसे आगे है, क्योंकि डोमेन का जितना भी ऑफर चलता है दोस्तों वो Godaddy में बहुत अच्छा ऑफर चलता है। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, Godaddy से ही डोमेन खरीदते हैं और होस्टिंग कहीं और करते हैं। ये मेरा एक्सपीरियंस के बारे में हम आपको बता रहा है, शेयर कर रहे हैं आपके साथ, तो आप अपना एक्सपीरियंस भी कर सकते हैं, दूसरा कहीं पे भी आपको डोमेन इससे सस्ता मिल सकता है। तो इसी तरह आप डोमेन को चूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक लेटर देने से आपका डॉट कॉम अवेलेबल हो जाता है। तो देखिए मैं यहाँ पे भी, मैं यहाँ पे ही जाके एक बार फिर से Technical Extension डाल के, Technical Extension ना करके अगर हम टेक Extension कर देते हैं, ये देखिए टेक Extension कर देते हैं, tech extension dot com. Okay, tech extension dot com करने से शायद ये आपको अवेलेबल दिख जाएगा। हाँ, टेक Extension भी आपका बुक है। ओके, तो टेक Extension भी अगर बुक है तो टेक एक्सटेंशंस डॉट कॉम कर देते हैं, तो देखिए ये भी शायद बुक होगा या तो नहीं बुक होगा, भगवान जाने। ये देखिए दोस्तों ये अवेलेबल है। तो टेक एक्सटेंशंस डॉट कॉम और Technical Extensions डॉट कॉम आपका अवेलेबल है। अगर मान लीजिए आपका जो नाम है वो नाम के साथ डॉट कॉम अवेलेबल नहीं है, तो उस पर लेटर लाके अगर डॉट कॉम मिल रहा है तो बहुत बढ़िया, नहीं तो आपका जो डोमेन का जो Suffix होना चाहिए, मतलब आपका जिस कैटेगरी का बिजनेस है या आपका जिस कैटेगरी का वेबसाइट आप बनाना चाह रहे हैं उस कैटेगरी के रिलेटेड आप domain Suffix को चूज कर सकते हैं। Domain Suffix मतलब dot com, dot net, dot in, dot in, ये सब domain Suffix बोला जाता है।
दूसरा पॉइंट है what is domain suffix. जी हाँ दोस्तों, दूसरा पॉइंट है what is domain suffix. अब डोमेन Suffix के बारे में आपको हम जानकारी देंगे। डॉट को डॉट इन मतलब हो गया, डॉट को मतलब हो गया कोलंबिया और डॉट इन मतलब हो गया इंडिया। या तो बहुत लोग ये भी बोलते हैं कि डॉट को मतलब कंपनी और डॉट इन मतलब इंडियन कंपनी। और यहाँ पे देखिए डॉट टेक मतलब टेक्नोलॉजी रिलेटेड, वैसे ही dot net internet related, okay. यहाँ पे डॉट ओ आर जी है जो ऑर्गेनाइजेशन को मेंशन करते हैं। डॉट इन्फो मतलब इंफॉर्मेशन, ओके। ये होता है डॉट ऑनलाइन मतलब ऑनलाइन जो डायरेक्ट सर्विस चलता है। डॉट साइट मतलब होता है वेबसाइट, डॉट क्लब मतलब क्लब। वैसे ही देखिए डॉट स्टोर भी अवेलेबल है, डॉट शॉप भी अवेलेबल है, बहुत सारा डोमेन Suffix आपको यहाँ पे मिल जाता है। डॉट बीज मतलब हो जाता है दोस्तों बिजनेस, ओके। कुछ डोमेन Suffix यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगी, जैसे कि हो गया आपका आ, स्टोर, बीज, ये सब आप देख लिए। यहाँ पे चलते हैं, देखिए टीवी, ओके, ये एक हो गया। इसको छोड़ के भी बहुत सारा होता है, जैसे कि हम आपको यहाँ पे नहीं दिख रहा है तो वो हम आपको स्क्रीन पे दिखा रहा है। डॉट एडू मतलब हो गया एडुकेशन, गॉव मतलब हो जाता है government, dot O R G organisation, dot A U Australia, dot B D Bangladesh, dot C N China, dot co dot U K United Kingdom, dot info information, dot M E Montenegro, dot mobi mobile devices, dot M Y Malaysia. तो दोस्तों आपको पता चली गया कि डोमेन Suffix का एक फुल फॉर्म होता है, डोमेन Suffix का एक मीनिंग होता है, और मीनिंग क्या क्या होता है हम आपको सैंपल के दौर से कुछ कुछ हम आपको दिखा दिए। अब दोस्तों आपका मन में ये क्वेश्चन चल रहा है कि ये dot co, dot com, dot net, dot in अगर ये मेरा नाम से हो जाए तो कैसे होता है। मान लीजिए आपका नाम, अगर मान लीजिए मैं, जैसे मेरा चैनल का नाम है Technical Extension, तो डॉट टी बोल के हम अगर डोमेन Suffix बनाना चाहते हैं तो वो क्या पॉसिबल है? सब चीज पॉसिबल है, लेकिन ये जो कंट्रोल करता है उसका नाम है आईकैन। एक, ये एक नॉन प्रॉफिटेबल ग्लोबल कंपनी है। इसका फुल फॉर्म होता है internet corporation for assigned names and numbers, जो आईपी एड्रेस को एलोकेट करते हैं और डोमेन नेम सिस्टम को मैनेज करते हैं ग्लोबली। लेकिन आईकैन से सबको आईपी एड्रेस असाइन करना या एलोकेट करना पॉसिबल नहीं होती है, इसलिए आईकैन हर इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स को सिर्फ आईपी एड्रेस असाइन कर देता है, जहां से आपको आईपी एड्रेस मिलता है डोमेन बुकिंग के साथ। आप आईकैन का वेबसाइट में जाके रिसोर्स मेनू से डोमेन Suffix बुक कर सकते हैं। अगर आपका Suffix आईकैन से अप्रूव होता है तो आप बुक कर सकते हैं आपका डोमेन Suffix. कि ये आईकैन से अगर आप डोमेन Suffix बुक करने जा रहे हो, करोड़ों रुपया खर्चा करना होगा। दोस्तों ये इसीलिए कोई भी पर्सन या व्यक्ति खुद से Suffix बना नहीं सकते, क्योंकि ये नॉन रिफंडेबल करोड़ों रुपया का जो फी होता है वो नॉन रिफंडेबल मतलब आप समझ ही गए हो कि वो कभी वापस आपके पास नहीं आने वाला है। इसके बाद दोस्तों चलते हैं what are the free domain names. दोस्तों इसका मतलब हो गया कि फ्री डोमेन आपको कहां से मिलेगी और कैसे मिलेगी। सच में ये सब फ्री होता है हाँ या ना, ये पूरा इंफॉर्मेशन हम आपको देने वाले हैं। तो दोस्तों एक साइट है जिस साइट का नाम है फ्रीनोम बोल के। ओके दोस्तों, फ्रीनोम, इस साइट में अगर आप जाओगे तो यहाँ से आप देख पाओगे कि डोमेन आपको फ्री में मिलने वाला है। Find a new free domain, यहाँ पे देखिए चेक अवेलेबिलिटी लिखा हुआ है। तो मान लीजिए हम अगर टेक Extension डाल देते हैं, टेक Extension डाल देते हैं, ओके, टेक Extension डाल के हम यहाँ पे चेक अवेलेबिलिटी क्लिक किए तो देखिए सबसे पहले जो ऊपर में आ रहा है dot T K, tech extension dot T K free है, tech extension dot M L free है, tech extension dot G F free है, tech extension dot C F free है, tech extension dot G Q ये भी फ्री है। ओके, आप दोस्तों अब नीचे में देखिए cost price domains can not be found cheaper elsewhere, यहाँ पे भी देखिए आपका dot com, dot net, dot O R G, dot biz, बहुत सारे जो भी हम लोग Hostgator में देखे, Godaddy में देखे, हर जगह का सब डोमेन यहाँ पे भी सेल हो रहा है। यानी यहाँ से भी अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो परचेस कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज आपको लगेगा कि ये जो डोमेन Suffix होता है, ये डोमेन Suffix तो कोई ना कोई बुक किया है तो इसको फ्री में क्यों अवेलेबल कर रहे हैं, इसका अंदर कोई मतलब होगा। जी हाँ दोस्तों, हम आपको मतलब दिखाते हैं। तो दोस्तों यहाँ से हम लोग फ्रीनोम का होम पेज में चले जाएँगे। फ्रीनोम का होम पेज में जाते ही आप सर्विसेज मेनू पे जाएँ और यहाँ से क्लिक कीजिए फ्री एंड पेड डोमेन बोल के ऑप्शन पे। तो फ्री एंड पेड डोमेन बोल के ऑप्शन पे क्लिक करने के साथ ही साथ आपको ये कंपैरिजन चार्ट आपके सामने आ जाएगी। इस पे लिखा हुआ है टीएलडी अवेलेबल और टॉप लेवल डोमेन। टीएलडी मतलब हो जाता है दोस्तों टॉप लेवल डोमेन। ओके, तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है फ्री डोमेन और यहाँ पे लिखा हुआ है पेड डोमेन। आप दोनों में क्या अंतर है समझ लीजिए। टीएलडी में आ रहा है फ्री डोमेन में आ टीएलडी का फ्री डोमेन में आ रहा है dot T K, M L, G A, C F, G Q, और यहाँ पे भी देखिए वही लिखा हुआ है, लेकिन नीचे में लिखा हुआ है क्या, इंक्लूडिंग स्पेशल डोमेन्स। ओके, इसके बारे में भी हम आ रहा है। Usage works like any other domain name, use URL forwarding, free Freenom DNS server, DNS service of your own DNS name server. यानी आप आपका डीएनएस को भी चेंज कर सकते हैं, नॉर्मल जैसा आप लोग डोमेन बुक करते हैं वैसा ये फ्री डोमेन भी आप बुक करके यूज कर सकते हैं। यहाँ पे भी देखिए क्या लिखा हुआ है, works like any other domain, use URL forwarding, free Freenom DNS service और your own DNS name server, same है। अब आते हैं यहाँ पे registration and renewal, 1 to 12 months free to renew, unlimited renewals, यानी आप 1 से 12 महीना तक आप रिन्यू कर सकते हैं और अनलिमिटेड रिन्यूअल आपको मिलेगी। ठीक है, अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, पेड डोमेन पे क्या है, 1 to 10 years unlimited renewals. Okay, यानी अगर आप पेड डोमेन लोगे तो आप 1 से 10 साल तक अनलिमिटेड रिन्यूअल कर सकते हैं पेड। ओके, अब डिफरेंस समझ लीजिए, 1 to 12 months free to renew, okay, मतलब ये 1 साल तक आपको फ्री में मिलेगी और यहाँ पे आपको 1 साल से 10 साल तक आपको अनलिमिटेड रिन्यूअल दे रहा है पेड में। तो ये होता है दोस्तों डिफरेंस। प्राइसिंग देखिए यहाँ पे फ्री है और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है प्राइसिंग स्टार्ट्स एट यूएसडी पर domain name per year. तो 6.95 मतलब हो जाता है, अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो आज 73 इंटू आप कर रहे हैं 6.95, इसको करते देखिए 507 रुपया 35 पैसा, यानी 508 रुपया आपको एक डोमेन के लिए देना पड़ेगा, उसके ऊपर आपका टैक्स आ जाएगा। इसके बाद पेमेंट में देखिए नो पेमेंट नीडेड और यहाँ पे लिखा हुआ है Freenom accept credit card, PayPal and bank wire payments, यानी आपका कोई डेबिट कार्ड से आप पेमेंट नहीं कर सकते। तो दोस्तों बेसिकली फ्री डोमेन के साथ पेड डोमेन का जो डिफरेंस आता है वो मेनली दो चीज है। एक होता है फ्री जो होता है आपको 12 मंथ के लिए होता है। दूसरा, आप ये डोमेन अगर बुक करना चाहते हैं तो आपको डेबिट कार्ड से आप ये बुक नहीं कर सकते। और तीसरा, हुइज जो डेटा आता है जहां पे आप लोग चेक कर सकते हैं डोमेन का इंफॉर्मेशन, फ्रीनोम और one of its subsidiaries appears as the license in the WHOIS, domain register appears in the WHOIS and registrant can update it freely. इसका मतलब है अगर फ्रीनोम से अगर फ्री डोमेन अगर आप बुक करके सर्च करते हुए इसमें कि इसका इंफॉर्मेशन क्या है, या वेबसाइट में कहीं पे भी सर्च करें कि ये इस डोमेन का ओनर कौन है, इस डोमेन का ओनर कौन है, तो वहां पे फ्री नोम ही दिखेगा। लेकिन अगर आप पेड मतलब पैसा देके अगर आप बुक करोगे तो वहां पे आपका नाम दिखेगी कि आप इसका ओनर हो और प्रॉपर तरीके से आपका लाइसेंस लिया हुआ है। मेरा मानना है कि अगर आप स्टार्टिंग स्टेज में हैं कि सबसे पहले आपको एक वेबसाइट बनाना है तो आप यहां से पहले एक फ्री डोमेन ले लीजिए, dot T K, dot M L, dot G A, कुछ भी आप फ्री डोमेन आप यहां से बुक कर लीजिए। और बुक करने के साथ ही साथ आप होस्टिंग आप पेड आपको लेना पड़ेगा। और ये मेरा एक वीडियो सीरीज बनने जा रहा है दोस्तों, इस डोमेन वीडियो के बाद होस्टिंग का भी वीडियो आएगा, साथ ही साथ वर्डप्रेस होस्टिंग का भी वीडियो आएगा, और वर्डप्रेस में कैसे आप ब्लॉग बनाओगे और वहां पे कैसे कैसे आपको एसईओ करना है, कैसे कैसे वेबसाइट का बैकअप लेना है, सब चीज के बारे में वीडियो मेरा चैनल पे आने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं दोस्तों। अब दोस्तों number five, how to book a domain from Godaddy, HostGator and Namecheap. तो दोस्तों यहाँ पे हम आपको दिखाएंगे कि कैसे आप डोमेन बुक करोगे, उसका प्रोसीड्योर क्या है, पेमेंट ऑप्शन क्या होता है और प्रीमियम डोमेन में कौन सा कौन सा चीज आता है। और जैसा मैं आपको बताया हूँ वीडियो शुरू करने के पहले कि standard domain, economical domain, free domain और प्रीमियम डोमेन, ये चारों तरह का डोमेन होता है। तो फ्री डोमेन के बारे में हम आपको बता ही दिए हैं। प्रीमियम डोमेन, स्टैंडर्ड डोमेन और इकोनॉमिक डोमेन के बारे में यहाँ पे बात करेंगे और उसको बुकिंग का प्रोसीड्योर हम आपको दिखाने जा रहे हैं। तो दोस्तों ये है होस्टगेटर का डोमेन पैनल, जहां से डोमेन बुक होता है। हम 100% श्योर होकर हम आपको बता रहे हैं। एक चीज याद रखें, डोमेन खरीदने के पहले आप ईमेल आईडी से आपका एक अकाउंट क्रिएट करने के बाद आप लॉगिन करके अकाउंट वेरिफिकेशन करते हुए आप डोमेन बुक करें। मेरा यहाँ पे ईमेल आईडी से ये पैनल बनाया हुआ है और वही ईमेल आईडी से मेरा नेमचीप में भी मेरा यूजर अकाउंट बना हुआ है और Godaddy में भी मेरा यूजर अकाउंट बना हुआ है। तो ये होता है एक डैशबोर्ड जिसको बोला जाता है। ये देखिए, ये Namecheap का डैशबोर्ड है और ये Godaddy का डैशबोर्ड है। तो तीनों में क्या डिफरेंस आपको समझ में आ रहा है, मैं आपको बता रहा हूँ इसका डिटेल्स में। तो तीनों में देखिए बहुत सारा डिफरेंस है। यहाँ पे देखिए डैशबोर्ड में नॉर्मल यहाँ पे आ रहा है quick link, billing summary, promotional offer, ये सब आ रहा है, jump to domain, jump to renewal management, हर तरह की सर्विस के बारे में यहाँ पे आ रहा है। और यहाँ पे राइट हैंड साइड में अनाउंसमेंट शो हो रहा है। अगर Namecheap का पैनल में जाए तो यहाँ पे देखिए डायरेक्ट डैशबोर्ड में मेरा जितना भी डोमेन बुक किया हुआ है वो डोमेन दिख रहा है। और यहाँ पे देखिए Godaddy का पैनल में यहाँ पे भी जितना भी डोमेन बुक किया हुआ है वो हर एक डोमेन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। Hostgator का पैनल में क्यों डोमेन नहीं दिख रहा है? तो दोस्तों इसके लिए आपको मैनेज ऑर्डर पे जाना होगा और वहां से लिस्ट और सर्च ऑर्डर्स पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका डोमेन का लिस्ट आ जाएगी आपके सामने कि कौन सा कौन सा डोमेन आप खरीद के रखे हैं, कब आप उसका एक्सपायरी डेट है और उसके साथ प्रोडक्ट क्या लिया हुआ है। जैसे कि डोमेन के साथ डोमेन रजिस्ट्रेशन लिखा हुआ है और होस्टिंग के साथ होस्टिंग लिखा हुआ है। ये देखिए क्वाड्रॉनिक टेक्नोलॉजी डॉट कॉम पे रिसेलर रिसेलर हो लिनक्स होस्टिंग लिया हुआ है तो यहाँ पे दिख रहा है, और नीचे में Quadronic technology dot com domain लिया हुआ है इसलिए डोमेन रजिस्ट्रेशन दिखा रहा है। तो ऊपर में कहीं पे भी डोमेन रजिस्ट्रेशन जितना भी देख रहे हैं आप, जितना भी देख पा रहे हैं आप, वो सभी डोमेन है। और यहाँ पे जो क्लाउड होस्टिंग लिनक्स लिखा हुआ है वो होस्टिंग है, और ये साइट लॉक हो गया सिक्योरिटी, कोड गार्ड भी सिक्योरिटी का है। Namecheap पैनल में भी देखिए यहाँ पे भी आपका सब डोमेन यहाँ पे आपके सामने दिख रहा है और यहाँ पे जो भी प्रोडक्ट्स है, प्रोडक्ट ऐड किया हुआ है वो यहाँ पे आपको दिख रहा है। यहाँ पे आइकन पे जाने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं स्टेटस एक्टिव किया हुआ है, डोमेन प्राइवेसी एक्टिव किया हुआ है और एक्सपायरेशन दिख रहा है। यहाँ पे देखिए एक्सपायरेशन यहाँ पे भी दिख रहा है कि कब ये एक्सपायर होगा और उसके साथ आपको यहाँ पे रिन्यू करना होगा। Godaddy में भी अगर आप जाएंगे तो वहां पे भी सेम चीज है। यहाँ पे भी डोमेन का आपका लिस्ट दिखेगी, लिस्ट दिखने के साथ आपका सेटअप बटन भी दिख रहा है। सेटअप आप कर सकते हैं, डीएनएस चेंज कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, बहुत सारी चीज आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो अभी जो मेरा जो मेन मुद्दा है कि हम डोमेन को बुक करेंगे कैसे, वो हम आपको दिखाते हैं दोस्तों। यहाँ पे डैशबोर्ड में आने के बाद यहाँ पे देखिए सिर्फ डैशबोर्ड दिख रहा है और यहाँ पे जंप डोमेन ये सब लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे कहीं पे बुकिंग का कोई ऑप्शन नहीं है। तो हम लोग क्या करेंगे, Hostgator पे चले जाएंगे। डायरेक्ट Hostgator का जो लोगो है उसके ऊपर क्लिक करने से आप Hostgator का अकाउंट पे चले जाएंगे। मेन साइट में जाने के बाद आप यहाँ से डोमेन रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करें और डोमेन रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के साथ ही साथ आपका यहाँ पे ओपन हो जाएगा रजिस्टर्ड डोमेन वाला बॉक्स, जहाँ पे आप डाल दीजिए, मान लीजिए जैसा हम देख रहे थे technical extensions dot com, okay, इस पे हम लोग सर्च किए। वही सेम चीज़ को हम लोग यहाँ पे भी सर्च करते हैं डोमेन पे जाके domain name सर्च। तो यहाँ से हम लोग इसको कॉपी कर लेते हैं टेक एक्सटेंशंस डॉट कॉम को और यहाँ पे डालते हैं नाम को सर्च। वैसे ही हम लोग Godaddy में भी हम लोग सर्च कर लेते हैं एक नया डोमेन, ओके।
अब दोस्तों देखिए, ये तीनों पैनल में मेरा एक्सपीरियंस है काम करने का, तो इसलिए हम तीनों पैनल का एक्सपीरियंस हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। ये कोई भी प्रमोशनल वीडियो नहीं है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, ताकि मैं यहाँ से कोई भी कमीशन लेने वाला चीज़ हम आपके साथ शेयर नहीं कर रहे हैं। तो आप बेफिक्र होकर वीडियो देखिए, एकदम सच्चाई के साथ हम आपको वीडियो दिखा रहे हैं कि फेयर प्राइसिंग किसको बोला जाता है। आप एफिलिएट प्राइसिंग लेते हैं तो एफिलिएट प्राइसिंग में कमीशन रहता है, तो वहाँ से प्राइस आपका ज़्यादा देना पड़ता है, पे ज़्यादा करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे हम आपको जो दिखा रहे हैं वो एकदम फेयर प्राइस है, जो प्राइस कंपनी से ठीक होके आ रहा है वही प्राइस हम आपको दिखा रहा है। तो यहाँ पे टेक Extension डॉट कॉम लिखा हुआ है, इसका प्राइस आ रहा है आठ सौ उन्नीस रुपया पर ईयर। ओके, Namecheap में चले जाते हैं, Namecheap पे देख रहे हैं टेक Extension डॉट कॉम, ये लिखा हुआ है six fifty one point eighty eight per year. Okay, Godaddy में अगर चलते हैं तो यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, 199 for the first year with a two year registration, यानी अगर आप इसको दो साल के लिए बुक करते हैं तो आपको 199 पहला साल के लिए देना पड़ेगा। बाकी क्या देना पड़ेगा उसके लिए आप इसको ऐड टू कार्ट कीजिए और चेक कीजिए आपका कॉस्टिंग कितना आ रहा है। देखिए दोस्तों, दो साल का अगर आप लेते हैं तो एक साल के लिए आपको 199 देना पड़ रहा है, लेकिन सेकेंड ईयर का प्राइसिंग देखिए 1049। ओके, तो कुल मिला के प्राइसिंग आपका आ रहा है 1248, 1248, ठीक है। तो ये आपका Godaddy का प्राइसिंग हो गया। अभी हम Namecheap पे चेक करेंगे, ऐड टू कार्ट जैसे ही कर दिए, ऐड टू कार्ट हो रहा है। ऐड टू कार्ट होने के बाद आपको ये पता चल जाएगा कि क्या प्राइसिंग इस पे आ रहा है। ओके, यहाँ से मेरे को कुछ नहीं लेना है, यहाँ पे डायरेक्ट हम चेकआउट में चले जाते हैं। ओके, चेकआउट में आ गए। यहाँ पे देखिए, जैसा मैं आपको बता रहा था I can ये सब मैनेज करता है, तो I can एक फी लेता है, थर्टीन रुपया यहाँ पे फी बन रहा है, ये थर्टीन रुपया फी आपको देना होगा। डोमेन प्राइवेसी यहाँ पे फ्री मिलता है दोस्तों, इसके बारे में भी हम आपको आगे जाके बताएंगे। ये सब सिक्योरिटी के ऊपर आता है, सिक्योरिटी का सब्जेक्ट हम वीडियो के अंत में बताएंगे, तब हम आपको डोमेन प्राइवेसी वाला चीज कवर अप कर लेंगे। तो ये यहाँ पे फ्री मिल रहा है आपको, लेकिन यहाँ पे I can fee thirteen point twenty one rupees मिल रहा है, मतलब तेरह रुपये आपको देना पड़ रहा है। तो सब टोटल आ रहा है six sixty five point ten. Okay, आप HostGator पे आप देखिए 819 पर ईयर। ओके, इसको भी हम ऐड टू कार्ट करते हैं और चेकआउट पे चलते हैं। तो ये हमको कुछ नहीं लगेगा, कुछ हम ऐड टू कार्ट नहीं किए कोई भी होस्टिंग, सिर्फ हम चेकआउट कर रहे हैं। देखिए ये आपका आ गया। यहाँ पे प्रोटेक्ट योर कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन, दोस्तों यहाँ पे जो आपका दिख रहा है, अ, डोमेन प्राइवेसी, वही चीज ये, ये भी है वही चीज, तो आप, अ, इसको ऑफ कर दीजिए। तो एक साल के लिए यहाँ पे प्राइसिंग आ रहा है 966, Namecheap का प्राइसिंग आ रहा है 665.10 और Godaddy का प्राइसिंग आ रहा है आपका यहाँ पे बास्केट में चले जाते हैं 1248, यानी सबसे ज्यादा जो कॉस्टिंग आ रहा है वो आपका आ रहा है Godaddy का, उसके नीचे आ रहा है HostGator का कॉस्टिंग, और एकदम सस्ता जो कॉस्टिंग आ रहा है वो आपको मिल रहा है Namecheap से। तो दोस्तों इसीलिए Namecheap बहुत अच्छा एक जगह है जहां से आप लोग डोमेन होस्टिंग बहुत चीप प्राइस में आप लोग बुक कर सकते हो। अब आते हैं पेमेंट में दोस्तों, यहाँ पे जैसे ही आप कंफर्म ऑर्डर करोगे तो कंफर्म ऑर्डर करने के साथ ही साथ आपका जिस पेज में लेके आएंगे वो है ये वाला पेज। आप दोस्तों यहाँ पे अगर आपको डॉलर में पेमेंट करना है तो आपको दो रास्ता है, या तो आप कोई भी क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करना होगा, आपके पास अगर क्रेडिट कार्ड नहीं है तो आपको पेपल में अकाउंट बना के रखना होगा और डेबिट कार्ड को कनेक्ट करके रखना होगा। याद रहे पेपल में सभी डेबिट कार्ड को आप कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन उसमें भी कुछ सिलेक्शन है डेबिट कार्ड, जो डेबिट कार्ड से आप पेपल के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। कुछ कुछ सिलेक्टेड बैंक को पेपल सपोर्ट करते हैं, जैसे कि HDFC हो गया, SBI हो गया, इंडियन बैंक के लिए ये दो बैंक सपोर्टेड है पेपल में। अगर आप Godaddy से पेमेंट करना चाहते हैं तो Godaddy पे आपका डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड दोनों ही आप यूज करके पेमेंट कर सकते हैं। अगर आप HostGator से पेमेंट करना चाहते हैं तो HostGator पे आप डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड दोनों से ही आप पेमेंट कर सकते हैं। और एक चीज दोस्तों, ये तीनों जगह पे ही ऑफर चलता रहता है। कूपन कोड, यहाँ पे जो कूपन कोड है, कूपन कोड आप डाल के आप इसका ऑफर का फायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों अब आते हैं नंबर सिक्स पे। नंबर सिक्स पे है डोमेन फॉरवर्डिंग। डोमेन फॉरवर्डिंग मतलब क्या होता है दोस्तों? डोमेन फॉरवर्डिंग मतलब होता है डोमेन रिडायरेक्शन। डोमेन रिडायरेक्शन मतलब आप सुन, नाम सुन के ही आपको शायद पता चल रहा है कि एक डोमेन कहीं और जा रहे हैं। मतलब हम आपको समझा रहे हैं, जैसे मान लीजिए Technical Extension dot com, okay, अब Technical Extension dot com जैसे ही क्लिक करेंगे लोग, मान लीजिए आपका ब्राउजर पे कोई टाइप करेगा तो वो डायरेक्ट गूगल डॉट कॉम पे चला जाएगा। तो ये होता है रिडायरेक्शन, मतलब कहीं आप टाइप कर रहे हैं Technical Extension डॉट कॉम और वो आपको रिडायरेक्ट कर रहे हैं गूगल डॉट कॉम पे, यानी वो पुश कर रहे हैं कि आप गूगल डॉट कॉम पे जाओ और वो गूगल डॉट कॉम का पेज आपके सामने ओपन कर देगा। तो अभी हम आपको दिखाते हैं कि ये Godaddy का जो पैनल है और ये HostGator का जो पैनल है और Namecheap का पैनल है, यहां से कैसे आप लोग डोमेन रिडायरेक्शन कर सकते हो। तो सबसे पहले Godaddy में आते हैं, तो यहाँ पे देखिए डोमेन्स मेरा यहाँ पे दिख रहा है। तो कोई भी हम डोमेन पे क्लिक कर रहे हैं, जैसे कि सुकृति डॉट कॉम है, इस पे हम क्लिक करते हैं। तो जैसे ही आप सुकृति डॉट कॉम पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे राइट हैंड साइड में क्विक लिंक्स के अंदर आपको दिख जाएगी फॉरवर्ड डोमेन। अभी हम इस पे क्लिक नहीं करते, फिर हम बैक चलते हैं। यहाँ पे और एक चीज आपको दिखाना चाहिए, इसलिए हम बैक आ रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे तो डोमेन से आप क्लिक करके जा सकते हो। नीचे में अगर देखेंगे तो यहाँ पे मिलता है आपको ऑल प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज। ये ऑल प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज के अंदर देखिए कई सारा आपको डोमेन दिख रहा है, लिस्टेड है जितना भी डोमेन मेरे पास है। तो मैनेज पे क्लिक करने के बाद आपका, आपके सामने जो पेज ओपन होगा उस पेज में आप एकदम नीचे की तरफ आ जाइए। नीचे की तरफ आने के बाद फिर से आपको मैनेज डीएनएस देखने को मिलेगी।
तो ये मैनेज डीएनएस के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पेज ओपन होगा जहां पे डायरेक्टली आपको फॉरवर्डिंग बोल के एक पैनल दिख जाएगी। तो इस पैनल पे आपको दो ऑप्शन मिलता है, एक होता है डोमेन फॉरवर्डिंग और एक होता है सब डोमेन फॉरवर्डिंग। सब डोमेन कैसे क्रिएट होता है इस वीडियो में हम आपको बताने वाला हूं, लेकिन फिलहाल यहाँ पे जो डोमेन दिया हुआ है इस डोमेन को आप सेटअप कर सकते हैं। तो यहाँ पे डोमेन को सेटअप करने के लिए आपको ऐड करना होगा। ऐड करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन आता है, परमानेंट और टेम्पोररी। आप हर वक्त परमानेंट पे ही क्लिक करके रखिए। तो यहाँ पे आपको फॉरवर्ड ओनली रखते हुए आपको यहाँ पे टाइप कर देना है कहाँ पे ये रिडायरेक्ट होगा। तो जैसे मान लीजिए हम टाइप कर दे रहे हैं गूगल डॉट कॉम, ओके। तो यहाँ पे देखिए प्रीव्यू बोल के एक बटन आ रहा है। अगर आप प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे तो जो आप वेबसाइट डाले हैं रिडायरेक्ट में वो वेबसाइट का प्रीव्यू आपके सामने ओपन हो गया। अब यहाँ पे क्या करना है आपको, ये जैसा आप देख रहे हैं सुकृति डॉट कॉम है, इसको मैं करता हूं सेव। जैसे ये गूगल डॉट कॉम सेव हो गया वैसे ही आपका ये एक्टिवेट भी हो गया। अगर आपको अभी चेक करना है कि सही में काम कर रहा है कि नहीं रिडायरेक्शन, तो यहाँ पे सुकृति डॉट कॉम को हम लोग कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे एक नया टैब ओपन करके हम लोग टाइप करते हैं सुकृति डॉट कॉम और इस पे एंटर करते हैं। देखिए दोस्तों ये गूगल में रिडायरेक्शन हो गया। तो इसको ही बोला जाता है रिडायरेक्शन। अगर आपको डिलीट करना है, इसको हटाना है रिडायरेक्शन को, तो आप फिर से यहाँ पे जाएं और ये डिलीट का बटन दबा दीजिए। यहाँ पे डिलीट ऑप्शन, यस डिलीट करना है मेरे को, तो ये देखिए आपका डिलीट हो गया। वैसे ही अगर हम होस्टगेटर पैनल में आते हैं तो यहाँ पे भी देखिए डोमेन रजिस्ट्रेशन, कोई भी डोमेन रजिस्ट्रेशन पे अगर हम चले जाए, जैसे कि ये unlimited dot unlimited options dot in है, इसका अगर हम लोग रिडायरेक्शन करना चाहते हैं तो यहाँ पे भी आपको ऑप्शन मिलते हैं। कहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, जहां पे आपका ये डोमेन का ये पैनल ओपन हुआ वहां पे देखेंगे एकदम नीचे की तरफ आप चले आइए, यहाँ पे देखिए डोमेन फॉरवर्डिंग बोल के एक अलग सा कैटेगरी दिया हुआ है जहां पे लिखा हुआ है मैनेज डोमेन फॉरवर्डिंग। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको डाल देना है कहाँ पे ये डोमेन को आप रिडायरेक्ट करना चाहते हैं। ये ऑप्शन जो किया हुआ है दोस्तों ये सब डोमेन के लिए। सब डोमेन अगर आपका बना हुआ है, मान लीजिए A B C D dot unlimited options dot in, तो यहाँ पे ए बी सी डी आप टाइप कर दे सकते हैं, उसी सब डोमेन आपका रिडायरेक्शन हो जाएगा। आप यहाँ पे डेस्टिनेशन यूआरएल जो डालोगे उस पे, तो जैसे कि यहाँ पे भी हम लोग डाल सकते हैं दोस्तों गूगल डॉट कॉम, तो ये अनलिमिटेड ऑप्शंस डॉट इन पे जो लोग टाइप करेंगे, अनलिमिटेड ऑप्शंस डॉट इन जो क्लिक करेंगे वो लोग गूगल डॉट कॉम पे रिडायरेक्शन हो जाएगा। ऐसे ही अगर आप Namecheap पे चलते हैं तो यहाँ पे आपको तीन डोमेन आपको दिख रही है, जो मेरा जो बुकिंग किया हुआ है, एक Asha ad dot in, headlines digital और एक हो गया Technical Extension डॉट कॉम। दोस्तों ये तीनों में से किसी को भी आप रिडायरेक्शन अगर करना चाहते हैं तो यहाँ पे मैनेज पे चले जाए। जैसे ही आप मैनेज पे चले जाएंगे, यहाँ पे देखिए डोमेन के अंदर आपको यहाँ पे रिडायरेक्ट डोमेन बोल के ऑप्शन मिलेगा। लेकिन यहाँ पे दोस्तों एक बात है, your domain is using Namecheap hosting name server DNS बोल के यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए Namecheap वेब होस्टिंग डीएनएस, यानी हम Namecheap से ही डोमेन और होस्टिंग दोनों खरीद कर रखे हैं और उसके साथ हम कनेक्ट करके रख चुके हैं, तो इसलिए यहाँ पे रिडायरेक्शन डोमेन का यहाँ पे ऑप्शन नहीं मिल रहा है। अगर हम कोई भी यहाँ पे कस्टम डीएनएस डाल के रखता हूँ तो आपको कुछ ऑप्शन ऐसे दिखेगी कि डोमेन पे चलते ही, रिडायरेक्ट डोमेन पे आते ही आपको ऐड रिडायरेक्ट का ऐड रिडायरेक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा और वहां पे ऐड रिडायरेक्ट पे क्लिक करने से आप वेबसाइट डाल दीजिए जिस वेबसाइट में आपको रिडायरेक्ट करना है। Number seven point, what is domain transfer. दोस्तों ये एक बहुत अच्छा चीज है डोमेन ट्रांसफर। दोस्तों अगर आपको डोमेन ट्रांसफर करना है, मान लीजिए आपका Godaddy में जो डोमेन है वो डोमेन को आपको ट्रांसफर करना है Hostgator में, या मान लीजिए Hostgator में जो है वही चीज को आपको ट्रांसफर करना है Namecheap में। तो दोस्तों ये जो ट्रांसफर होता है ये कैसे होता है? ये तो कोई चीज नहीं है जो हाथ में लेके हुए आप ट्रांसफर कर दोगे। तो ये जो चीज होता है दोस्तों ये वर्चुअली होता है। ये वर्चुअली कैसे होता है, आपको एक की मिलेगी, हर डोमेन के अगेंस्ट में एक सीक्रेट की जनरेट होता है, जिस सीक्रेट की से आप लोग ट्रांसफर कर सकते हो। अगर Namecheap के बारे में बात करें तो यहाँ पे दोस्तों शेयरिंग एंड ट्रांसफर पे जाएं तो शेयरिंग एंड ट्रांसफर पे जाते ही आपके सामने जो ऑप्शन आएगा वहां पे देखिए transfer out, domain lock on और अनलॉक, यहाँ पे दोनों ऑप्शन दे रहा है। और यहाँ पे देखिए ऑथराइजेशन कोड है, अगर आप ऑथराइजेशन कोड पे क्लिक करें और इसको अनलॉक कर दिए तो आपके पास एक ऑथराइजेशन कोड चला जाएगा। जैसे ही आपके पास ऑथराइजेशन कोड आपके पास आ जाएगा, आपको अगर ट्रांसफर करना है दूसरा किसी पैनल में, उस पैनल में जाके आपका इस डोमेन के अगेंस्ट में इंफॉर्मेशन क्रिएट कीजिए और वहां पे आपका ऑथराइजेशन कोड डाल दीजिए। 24 टू 72 आवर्स यानी एक दिन से तीन दिन लगता है आपका डोमेन ट्रांसफर हो जाएगी। अगर आपको Hostgator से ट्रांसफर करना है तो यहाँ पे देखिए हम ऊपर तक चलते हैं, जो यहाँ पे मेरा ओपन हुआ था अनलिमिटेड ऑप्शंस डॉट इन, यहाँ पे देखिए थेफ्ट प्रोटेक्शन, डोमेन सीक्रेट की और कॉन्टैक्ट डिटेल्स यहाँ पे मिल जाता है। तो ये कॉन्टैक्ट डिटेल्स जो है यहाँ पे जाके आपको कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएगा कि इस डोमेन किसका, इस डोमेन का ओनर कौन है और उनका इंफॉर्मेशन क्या है। तो वही चीज आप दूसरे जगह पे डाल दीजिए। और यहाँ पे डोमेन सीक्रेट टूल रहता है, यहाँ पे लिख रहा है set the authorization code to transfer the domain name. ये, ये, ये देखिए ये एक सैंपल कोड है जिस कोड को जिस कोड के जरिए आप डोमेन को ट्रांसफर कर सकते हैं। इस कोड को आपको पेस्ट करना है जहां पे आप ट्रांसफर कर रहे हैं आपका डोमेन। मान लीजिए Hostgator से आप ट्रांसफर कर रहे हैं Namecheap से, Namecheap में, तो आप Namecheap में जाके ये डोमेन सीक्रेट की से जरिए आप डोमेन को ट्रांसफर कर सकते हैं। वैसे दोस्तों अगर हम Godaddy के बारे में बात करें तो Godaddy में भी वैसे ही चीज है, आप लोग इसको ट्रांसफर कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों सुकृति डॉट कॉम पे अगर हम चले जाए तो यहाँ पे भी देखिए ट्रांसफर का भी आपको ऑप्शन मिल जाएगी। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे भी आप इसको ट्रांसफर कर सकते हैं। ये देखिए transfer domain away from Godaddy, अगर आपको ट्रांसफर करना है डोमेन को away from Godaddy. और दूसरा होता है transfer domain to another Godaddy account. अब इसके बारे में थोड़ा ध्यान से सुन लीजिए दोस्तों। Transfer domain to another Godaddy account, इसका मतलब हो जाता है आपका दोस्त का भी एक अकाउंट गोडैडी में बना हुआ है, तो आपका दोस्त ने ये डोमेन को मांग रहा है, तो आप आपका दोस्त के पास इस डोमेन को ट्रांसफर करना है, तो वो हो जाता है GoDaddy account to GoDaddy account transfer, और इसीलिए आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। और अगर आप चाह रहे हैं कि आपका अकाउंट जो है वो आपका अकाउंट के अंदर जो डोमेन है उस डोमेन को आपको गोडैडी के बाहर ट्रांसफर करना है, मान लीजिए आपका होस्ट गेटर में ट्रांसफर करना है, आपको Namecheap में ट्रांसफर करना है, तो उसके लिए आपको ये ऑप्शन मिलता है। लेकिन हर जगह पे आपको एक चीज याद रखना होगा कि कॉन्टैक्ट डिटेल्स मस्ट है आपको डोमेन ट्रांसफर करने के लिए। और दूसरा चीज होता है ट्रांसफर की, ये ऑथराइजेशन ट्रांसफर की आपको देना होगा, तभी जाके आपका डोमेन ट्रांसफर होता है। नंबर आठ दोस्तों, सब डोमेन बनाना बहुत आसान चीज होता है। सब डोमेन मतलब हो गया आपका जो प्राइमरी domain name है, जो domain name आप बुक किए उसके अंदर आपको और एक डोमेन बनाना है। जैसे कि मान लीजिए टेक डॉट कॉम आपका एक प्राइमरी डोमेन हो गया, तो आप सब डोमेन के हिसाब से car dot tech dot com, automop dot tech dot com, mobiles dot tech dot com आप बना सकते हैं। यानी आपका जो प्राइमरी डोमेन है उसके पहले आप कुछ भी नाम डाल के भी सब डोमेन बना सकते हैं। और दोस्तों इसके बाद जो मेरा वीडियो आएगा होस्टिंग के रिलेटेड, उस वीडियो में आप देख पाओगे कि कैसे आपको सब डोमेन के साथ प्राइमरी डोमेन पे भी आप लोग वेबसाइट बना सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पे आपको तीन पैनल में दिखा देता हूँ कि कैसे आप लोग सब डोमेन क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले गोडैडी, गोडैडी में जैसे कि आप लोग देख रहे हैं सुकृति डॉट कॉम पे हम लोग काम कर रहे हैं, तो सुकृति डॉट कॉम के अंदर चले गए। यहाँ पे आपको आना है नीचे, मैनेज डीएनएस पे क्लिक करना है। मैनेज डीएनएस पे क्लिक करने के बाद जिस पेज ओपन होगा वहां पे आपको रिकॉर्ड्स ऐड करना है। यहाँ पे दोस्तों ऐड करना है आपको और यहाँ पे सिलेक्ट करना है ए रिकॉर्ड। ए रिकॉर्ड सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे होस्ट डालना पड़ेगा। होस्ट मतलब हो गया आप कुछ भी नाम डाल रहे हो, जैसे कि आप कार डाल रहे हैं, मान लीजिए सुकृति डॉट कॉम का में जो आप बनाना चाहते हो वो है car dot Sukriti dot com, तो यहाँ पे आप कार डाल दिए होस्ट में। और यहाँ पे आप पॉइंट्स टू, पॉइंट्स टू मतलब हो गया जिस आईपी एड्रेस में वो जाएगा वो आईपी एड्रेस डालना होगा। सुकृति डॉट कॉम डोमेन यहाँ पे ही है, तो गोडैडी का यहाँ पे पॉइंट्स टू बोल के उसका जो आईपी एड्रेस है वो आईपी एड्रेस आपको यहाँ पे डाल देना होगा। तो आईपी एड्रेस आपको कैसे मिलेगा, आप यहाँ पे जाएं और यहाँ पे टाइप करें C M D, C M D type करने के बाद यहाँ पे करें पिंग और यहाँ पे डाल दीजिए Sukriti dot com minus T. जैसे ही आप डाल देंगे तो ये देखिए ये आईपी एड्रेस शो हो रहा है 34.102.136.180। इसको आपको यहाँ पे पॉइंट्स पे ऐड करना है। आईपी एड्रेस डालने के बाद और यहाँ पे होस्ट डालने के बाद आपको इसको सेव कर देना है, तो आपका ये सब डोमेन बन जाएगा। और टीटीएल दोस्तों जो डिफॉल्ट रहता है वन आवर, इसको वन आवर ही रहने दे। इसको करते हैं कैंसिल। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब होस्ट गेटर में आते हैं।
तो दोस्तों Godaddy देखने के बाद हम आपको होस्ट गेटर और Namecheap के बारे में भी बता देते हैं। दोस्तों होस्ट गेटर और Namecheap का जो पैनल है, डिफॉल्ट जो डैशबोर्ड होता है, वहां से आपका अगर डोमेन के अंदर आ जाए तो यहाँ पे कहीं भी आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा कि आप यहाँ से सब डोमेन सेट कर सकते हैं। सब डोमेन बनाने के लिए आपको होस्टिंग में जाना पड़ेगा। होस्टिंग जो सी पैनल होता है, जिस होस्टिंग पैनल के साथ आपका डोमेन कनेक्टेड रहेगा उस होस्टिंग पैनल में जाके आप सब डोमेन बना सकते हैं। तो दोस्तों ये चीज हम नेक्स्ट वीडियो में जब मेरा होस्टिंग का वीडियो आएगा उसमें आपको पूरा जानकारी मिलेगा कि सब डोमेन आप कैसे बना पाओगे ये दो पैनल के लिए। फिलहाल मैं Godaddy का हम आपको दिखा दिए कि ए रिकॉर्ड क्रिएट करते हुए आप लोग सब डोमेन बना सकते हो। Number nine, how to connect a domain with any hosting service provider. जी हाँ दोस्तों, अगर आपको चाहिए कि ये सुकृति डॉट कॉम को आपको कहीं पे होस्ट करना है तो आप कैसे होस्ट करोगे? तो दोस्तों इस सुकृति डॉट कॉम के अंदर देखिए नेम सर्वर बोल के एक ऑप्शन होता है। हमको कहीं भी होस्ट करना है कोई भी डोमेन को, यानी ट्रांसफर करना नहीं है दोस्तों। इसका मतलब हो जाता है कनेक्शन बनाना है आपको डोमेन के साथ एक होस्टिंग सर्विस प्रोवाइडर का, जहां पे आपका होस्टिंग लिया हुआ है, तो उसका जो नेम सर्वर होता है वो नेम सर्वर आपको यहाँ पे चेंज करते हुए डाल देना होगा। जैसे कि अगर मान लीजिए आप होस्टिंग Godaddy से लिए हैं तो डिफॉल्ट जो रहता है वही रहने दे। अगर आप मान लीजिए आपका होस्टगेटर में है तो होस्टगेटर का जो नेम सर्वर होता है वो नेम सर्वर आपको यहाँ पे डालना होगा। यहाँ पे देखिए enter my own name server बोल के हैं एडवांस पे, यहाँ पे जाके आपको दो नेम सर्वर डाल देना है। दो नेम सर्वर डालने से आपका डोमेन, आपका जहां पे होस्टिंग लिया हुआ है आपका डोमेन के नाम से वहां पे कनेक्ट हो जाता है। तो ये हो गया दोस्तों Godaddy का ऑप्शन। अगर हम लोग होस्टगेटर पे चलते हैं, होस्टगेटर पे डोमेन रजिस्ट्रेशन के अंदर आपको मिल जाता है नेम सर्वर। यहाँ पे देखिए नेम सर्वर पे आपका डाला हुआ है मेरा दो ठो नेम सर्वर। जो नेम सर्वर ये इसका होस्टगेटर का खुद का है, ये नेम सर्वर आपको कैसे मिलता है ये पहले जान लीजिए। ये नेम सर्वर आप जब डोमेन बुक कर रहे हो तो आपको तो नेम सर्वर नहीं मिल रहा है। कहीं भी आप अगर होस्टिंग बुक करने जाते हैं तो वहां पे पहले ही पहले ही पूछ लेता है आपसे कि कौन सा domain name है, या domain name नहीं है, आप domain name नया बुक करना चाहते हैं। तो दोस्तों domain name लेना आपका जरूरी होता है एक होस्टिंग बुक करने के लिए। जैसे ही आप बुक करोगे तुरंत आपका ईमेल आईडी पे एक मेल आ जाता है जहां पे आपको नेम सर्वर दिख जाते हैं। वही नेम सर्वर आपको डालना होता है आपका डोमेन के अगेंस्ट में, तो ही आपका डोमेन के साथ आपका होस्टिंग कनेक्टेड हो जाता है। Namecheap पे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे भी देखिए आपका जो ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे नेम सर्वर पे देखिए name server web hosting DNS और कस्टम डीएनएस डाला हुआ है। अगर आपका Namecheap में कोई होस्टिंग नहीं लिया हुआ है तो आप कस्टम डीएनएस टाइप करके यहाँ पे नेम सर्वर ऐड कर सकते हैं।
Number ten, how to get any domain information. दोस्तों कोई भी डोमेन का इंफॉर्मेशन आपको कैसे मिलेगी? जैसा मान लीजिए कोई भी डोमेन जिसका आप ओनर नहीं है, जो डोमेन आपने बुक नहीं किए, उसका इंफॉर्मेशन आपको कैसे दिख जाएगी? तो यहाँ पे जो साइट है उसका नाम है who is dot com. Who is dot com पे जाने के बाद जो पेज आपके सामने ओपन होगा, यहाँ पे देखिए फाइंड ए ग्रेट डोमेन, यानी हुइज से भी आप बुक कर सकते हैं। लेकिन आपको अगर इंफॉर्मेशन चाहिए सिर्फ डोमेन के बारे में तो यहाँ पे आप हुइज पे क्लिक करें। ये देखिए एंटर domain name और आईपी एड्रेस। जैसा मान लीजिए हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं गूगल डॉट कॉम, ओके, तो गूगल डॉट कॉम के ऊपर सर्च करते हैं, देखते हैं इसका इंफॉर्मेशन क्या निकल के आते हैं। तो यहाँ पे देखिए गूगल डॉट कॉम रजिस्टर्ड है, मार्क मॉनिटर इंक्लूडिंग, ओके, और ये एक्सपायर हो रहा है 2028 पे। और यहाँ पे देखिए रजिस्टर्ड रजिस्टर्ड कॉन्टैक्ट बोल के गूगल एलएलसी दिया हुआ है और कंट्री दिया हुआ है यूएस। ऐसा करके आप बहुत सारे डोमेन का इंफॉर्मेशन आप चेक कर सकते हैं। जो डोमेन आपने बाई नहीं किया यानी खरीदे नहीं है, यानी आप सिलेक्ट नहीं किए, वो डोमेन को भी आप यहां से चेक कर सकते हो कि उस डोमेन का इंफॉर्मेशन क्या है, यानी उस डोमेन का मालिक कौन है। यहाँ पे देखिए अपडेटेड वन या ऑन, यहाँ पे देखिए अपडेटेड वन आवर एगो लिखा हुआ है, यानी एक घंटा पहले यह अपडेट हुआ है रिसेंटली। फिर आप इसको रिफ्रेश कर देंगे तो यहाँ पे देखिए अपडेटेड वन सेकेंड एगो, अगर ये चेंज होता है तो आपको दिख जाएगी। यहाँ पे देखिए नेम सर्वर में गूगल का नेम सर्वर डाला हुआ है गूगल से, और यहाँ पे देखिए डोमेन स्टेटस में दिया हुआ है क्लाइंट अपडेटेड प्रोहिबिटेड, यानी ये सिक्योर्ड है, लॉक किया हुआ है, इसका कोई भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे ट्रांसफर डिलीट सब कुछ ब्लॉक किया हुआ है, ये कोई भी ट्रांसफर नहीं कर सकते without authorisation from ownership. Okay, तो आशा करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आने से जल्दी से वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिए। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है कि आप कोई भी प्रश्न है मन में कि डोमेन के बारे में ये सर ने मिस कर दिया है, इसका इंफॉर्मेशन मेरे को नहीं मिला है, इसका इंफॉर्मेशन मेरे को जानना जरूरी है, तो जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिए आपका क्वेश्चन, मैं जल्द से जल्द आंसर देने का कोशिश करूंगा। अगर आप मेरा चैनल पे नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि मेरा हर नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।